Hello friends, this is Nardev Badwal. Welcome back to my channel Narru's Auto Vlog. ये है दोस्तों TATA मोटर की most popular entry level hatchback Tata Tiago CNG XT variant, जो कि सबसे ज़्यादा डिमांडेबल वेरिएंट है दोस्तों। इसकी प्राइस आती है 6.70 लाख एक्स शोरूम प्राइस दिल्ली, वहीं इसकी ऑन रोड प्राइस है 7.53 लाख। जहां तक टाटा टीएगो सीएनजी वेरिएंट की डिज़ाइन डायनामिक्स की बात करें तो देखने में ये रेगुलर वेरिएंट की तरह ही दिखती है दोस्तों। और वहीं इसके फ्रंट प्रोफाइल में हेडलैम्प यूनिट की बात करें XT वेरिएंट की तो आपको मिलते हैं halogen bulb, high beam, low beam, turn indicator की combination, down side chrome finish humanity line दिया गया है, tyre shape design, piano black finish में TATA का लोगो। नीचे फॉग लैंप आपको इस वेरिएंट में मिसिंग है, एज एन एसेसरी के तौर पे इंस्टॉल करा सकते हैं। बहुत ही शानदार स्पोर्टी फ्रंट बम्पर दिया गया है। इसके अलावा यहाँ पे आपको फ्रंट वाइपर प्रोवाइड किया गया है और विंडशील्ड के ठीक लेफ्ट साइड CNG की स्टिकर आपको यहाँ पे देखने को मिलता है, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। चलिए अब बात करते हैं इसके साइड प्रोफाइल। साइड प्रोफाइल में 14 इंच के steel wheel with wheel cover दिया गया है। व्हील साइज है 175 65 R14। ORVM की बात करें तो body colour ORVM LED turn indicator के साथ दिया गया है, which is electrically adjustable, not foldable. Body colour grab handle के साथ साथ फ्रंट में डिस्क एंड रियर में ड्रम ब्रेक दिया गया है। सस्पेंशन फ्रंट में MacPherson strut with coil spring, rear में दिया गया है twist beam with coil spring. Dimensions के अकॉर्डिंग लेंथ 3765 mm, width 1677 mm, height 1535 mm, wheel base 2400 mm, ground clearance 168 mm, boot space 242 litre, fuel tank 35 litre petrol and 60 litre CNG capacity दिया गया है। CNG सिलेंडर है 12 किलो का। रियर प्रोफाइल की बात करें तो सबसे ऊपर आपको दिया गया है integrated spoiler with high mounted stop lamp और यहाँ पे दिया गया दोनों स्पेट्स पियानो ब्लैक फिनिश में CNG की स्टिकर लेफ्ट साइड, उसके जस्ट ऊपर वोकल फॉर लोकल की स्टिकर, वहीं कन्वेंशनल टेल लैंप यूनिट आपको मिलते हैं इसमें, जो कि एलईडी टेल लैंप यूनिट से रिजेंबल करता है। और इसके राइट साइड टेल गेट के राइट साइड, ठीक राइट साइड दिया गया है CNG वेरिएंट में आपको आई CNG की ब्रांडिंग, कुछ इस तरह का इसका रियर प्रोफाइल। और यहाँ पे dual tone rear bumper provide किया गया है। रिवर्स पार्किंग सेंसर्स के इस वेरिएंट में आपको रिवर्स पार्किंग कैमरा प्रोवाइड नहीं किया गया है। बहुत ही स्पोर्टी इसका रियर बम्पर। चलिए अब इंटीरियर की बात करते हैं। लेफ्ट साइड से एक बार चेकआउट कीजिएगा ड्यूल टोन इंटीरियर। जी हाँ दोस्तों, और यहाँ पे आपको मिलते हैं फायर प्रोटेक्शन डिवाइस, जो कि CNG वेरिएंट में बहुत ही ज़रूरी है, आग लगने की स्थिति में काम आ सकती है दोस्तों। चलिए अब दिखा देता हूँ आपको इसका इंटीरियर राइट साइड से। और सेंट्रल लॉकिंग का ऑप्शन आपको मिल जाता है और ड्यूल टोन कॉम्बिनेशन, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो, पावर विंडो के कंट्रोल, ORVM की control electrically adjusted and 1 litre का water holder, fabric upholstery tyre shape design में। चेकआउट कीजिएगा इसका डैशबोर्ड लेआउट।
और यहाँ पे फैब्रिक अपहोल्स्ट्री आप देख पा रहे हो, काफ़ी comfortable seat, height adjustable headrest आपको मिल जाता है फ्रंट सीट पे। चलिए अंदर बैठते हैं और बात करते हैं बाकी फीचर्स की। सबसे पहले सेंटर कंसोल की अगर हम बात करें तो यहाँ पे रेगुलर वेरिएंट की तरह ही फीचर्स मिलते हैं। क्रोम फिनिश में hand brake, five speed manual transmission, piano black finish में। और इस वेरिएंट का की कुछ इस तरह आपको देखने को मिलता है, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो फ्लिप की, लॉक अनलॉक और लाइट का फंक्शन, बूट ओपनर का फंक्शन दिया गया है, ट्वेल्व वोल्ट का चार्जर और इसके साथ ही मैनुअल क्लाइमेट कंट्रोल आपको यहाँ पे प्रोवाइड किया गया है। CNG का स्विच यहाँ पे प्रोवाइड किया गया है, हरमन का audio system, digital instrument cluster provide किया गया है रेगुलर वेरिएंट की तरह ही। Flat bottom tiltable three spoke steering wheel जिसके left side audio mounted control दिया गया है कुछ इस तरह। को पैसेंजर साइड कोई भी वैनिटी मिरर नहीं दिया गया है, ड्राइवर साइड भी नहीं दिया गया है, बीच में आईआरवीएम डे नाइट दिया गया है, लार्ज ग्लव बॉक्स दिया गया है, वो भी टैबलेट ट्रे के साथ। चलिए अब बात करते हैं रियर कैबिन कंफर्ट की। तो ओपन कर लेते हैं इसके रियर डोर। यहाँ भी आपको dual tone combination, power window के कंट्रोल और यहाँ पे स्पीकर आपको फोर ही मिलते हैं इस वेरिएंट में। Rear cabin comfort, rear seats में आपको इंटीग्रेटेड हेडरेस्ट मिलते हैं, पार्सल ट्रे अवेलेबल कराया गया है। लेग रूम आपको काफ़ी अच्छी खासी यहाँ पे देखने को मिलता है, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। हेडरूम की भी कोई भी दिक्कत आपको नहीं होने वाली है। वहीं रियर सीट से फ्रंट की ओर देखें तो XT वेरिएंट का डैशबोर्ड लेआउट कुछ इस तरह रहने वाला है दोस्तों, चेकआउट कीजिएगा। बूट स्पेस की अगर हम बात करें तो फ्रंट डोर ओपन कर लेते हैं। यहाँ पे दिया गया है बूट गेट ओपनर लीवर, हल्के से पुल करके ओपन कर सकते हैं बूट गेट को। चलिए देखते हैं कितना जगह आपको CNG वेरिएंट में मिल जाता है। बूट स्पेस 242 लीटर का बूट स्पेस दिया गया है, लेकिन सिलेंडर रखने के बाद कोई भी जगह आपको बच नहीं जाती है दोस्तों। एक बार दूर से दिखा देता हूँ ताकि आपको आइडिया हो जाए। और पार्सल ट्रे अवेलेबल कराया गया है XT वेरिएंट में कुछ इस तरह का, एक बार आइडिया ले लीजिएगा। सिलेंडर को जस्ट लोहे के रॉड के ऊपर रखा गया और नीचे स्पेयर व्हील एक इंच कम दिया गया है। आप यहाँ पे लगेज भी रख सकते हैं थोड़ा बहुत। कुछ इस तरह का आपको आइडिया लग रहा होगा दोस्तों कितनी जगह आपको मिल पाती है। और, और ये सिलेंडर जो है ट्वेल्व के जी का है और जिसका जो कैपेसिटी है सिक्सटी लीटर। टेल गेट के इनर साइड ग्रैब हैंडल दिया गया है, ग्रैब करके आप टेल गेट को क्लोज कर सकते हैं कुछ इस तरह। तक इंजन स्पेसिफिकेशन की बात करें तो इसमें प्रोवाइड किया गया है B S six compliant one point two litre three cylinder Revotron petrol engine. Power performance की बात करें तो 84 बी एच पी की पावर 6000 आरपीएम पे एंड 113 एन एम का पीक टॉर्क जनरेट करता है 3300 आरपीएम पे। ट्रांसमिशन की अगर हम बात करें तो इसमें प्रोवाइड किया गया है five speed manual transmission. Petrol में आपको माइलेज क्लेम किया गया है कंपनी 23.84 के एम की माइलेज। वहीं CNG परफॉर्मेंस की बात करें तो 72 bhp की पावर 6000 आरपीएम पे एंड 95 एनएम का पीक टॉर्क जनरेट करता है 3300 आरपीएम पे। जहां तक माइलेज की बात करें CNG में तो यहां पे क्लेम किया गया है कंपनी द्वारा 26.49 km kg की माइलेज। जहां तक सेफ्टी फीचर्स की बात करें तो TATA TIAGO CNG XT variant में आपको मिलते हैं dual airbag, ABS with EBD, reverse parking sensor, seat belt reminder, driver side and co passenger side, centre locking, day night IRVM, ISOFIX child seat anchorage, pretensioner and force limiter seat belt, engine immobilizer, front impact beam, side impact beam, anti-theft device, speed alert system, cornering stability control, follow me home headlamp unit, tyre puncture kit, speed sensing auto door lock, impact sensing auto door unlock जैसे प्रीमियम सेफ्टी फीचर्स प्रोवाइड किए गए हैं। ये जो वेरिएंट देख पा रहे हो TATA TIAGO CNG XT variant Daytona grey में अवेलेबल है। इससे पहले मैंने एरिजोना ब्लू कलर में भी वीडियो बनाया है, चेकआउट नहीं किया गया तो तुरंत ही चेकआउट कर लीजिएगा। और उससे पहले मैंने एग्जेट प्लस पे भी वीडियो बनाया है दोस्तों, जो कि TIAGO का न्यूली कलर यानी मिडनाइट प्लम कलर में अवेलेबल है। अगर आपने अभी तक चेकआउट नहीं किया गया तो आई बटन पे लिंक आ रहा होगा, आप एक बार क्लिक करके चेकआउट कर सकते हैं। ये थी दोस्तों complete walk around view TATA TIAGO CNG XT variant की। आपको कैसी लगी नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएगा और एक लाइक तो बनता है। चैनल को सब्सक्राइब के बगैर बिल्कुल मत जाइएगा, क्योंकि मैं अपने चैनल पे रोजाना यूं ऑटोमोबाइल सेक्टर से जुड़ी news, reviews, test drives, walk rounds, comparison, accessories आपसे साझा करता रहता हूं। तो चले दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद, जय हिंद।